क्यों होता है वेट गेन, सिंपल साइंस क्या है?
अगर आप सिंपल साइंस पूछेंगे तो उसको मैं चार लेटर में बता सकता हूँ, जिसको हम बोलते हैं
एक वेट लॉस ड्रग जो कि ब्लैक मार्केट में ट्रेंड कर रहा है वो है ओजेम्पिक।
ज़ोमैटो या स्विगी से जो डिलीवरी बॉक्स आते हैं, जो पतले प्लास्टिक होते हैं, उनको जब हम बार बार रीहीट करते हैं उनमें, तो उसमें से कुछ केमिकल्स हमारे खाने में।
हम्म। विराट कोहली, सुनील छेत्री की कई सारी वीडियोस हैं कि कैसे वीगन होने के बाद
My energy levels are way better.
मुझे अपनी रिकवरी बेटर करनी है।
मुझे नहीं लगता इन क्लेम्स में कोई एविडेंस बेस्ड है। हम लोगों ने एक स्टडी भी करी थी, उसमें हमने देखा कि जो होम्योपैथिक की मेडिसिन देते हैं वो थायराइड के लिए, उसमें actually
whisky, tequila, beer, vodka, rum, इनमें से सबसे अप्रोप्रिएट अल्कोहल कौन सी है जिनको कम से कम कैलोरीज लेनी है? Hi guys, welcome to another episode of the skin and scalp show. आज के एपिसोड में हम बात कर रहे हैं metabolism, हार्मोन और वेट लॉस के बारे में। ये तीनों टॉपिक्स ऐसे हैं जिसके बारे में social media में कई सारी वीडियोस बनती हैं और एज ए डॉक्टर मुझे लगता है कि शायद ये सारा इन्फॉर्मेशन सही ना हो। आज हमारे गेस्ट हैं Dr. Setu Gupta, जो कि एक endocrinologist हैं। endocrinologist मतलब metabolism, weight loss के एक्सपर्ट। इन्होंने अपनी सारी पढ़ाई एम्स से की है और ये अभी सर Gangaram Hospital में कंसल्टेंट है। पॉडकास्ट शुरू करने से पहले मैं thanks करना चाहूँगा पिलग्रिम का, जिन्होंने दिया हमें ये अमेजिंग सेटअप। और साथ में आपको रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपको हेल्थ रिलेटेड पॉडकास्ट देखना पसंद है तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। एक्ने के बहुत पेशेंट्स आते हैं हमारे पास और 80 टू 90% पेशेंट्स हम, अ, नॉन हार्मोनल मेडिसिन से ठीक कर देते हैं, बट हम ये भी कहते हैं कि एक्ने होता है हार्मोन्स के वजह से।
बिल्कुल।
सो एज ए endocrinologist आपकी क्या अप्रोच रहती है एक्ने को लेकर?
सो यूजुअली हमारे पास पेशेंट्स, डर्मेटोलॉजिस्ट हमारे पास रेफ़र करते हैं उन केसेस को जो बहुत डिफ़िकल्ट, उनके लिए डिफ़िकल्ट होते हैं मैनेज करने के लिए। तो उन केसेस में हमारे लिए सबसे पहले तो यही होता है कि हम PCOD, जो PCOS करके एक बीमारी होती है, हम वो रूल आउट करते हैं फीमेल्स में, because that is one of the major disease, underlying disease, जिसकी वजह से मेल हार्मोन्स उनके बॉडी में ज़्यादा होते हैं, जिसकी वजह से एक्ने का प्रोपेंसिटी थोड़ा बढ़ जाता है। तो हम लोग उसको रूल आउट करते हैं या उसको रूल इन करते हैं। उसके अकॉर्डिंग जब हमें लगता है कि सिवियरिटी इतनी है तो हम हार्मोनल पिल्स या एंटी हार्मोनल पिल्स हम फिर वो ऐड करते हैं।
कौन से हार्मोन्स हैं या फिर कब आप, अ, सोचते हो कि इस पेशेंट का हार्मोनल इवैल्यूएशन हमें करवाना चाहिए, क्योंकि हम एज ए डर्मेटोलॉजिस्ट हर एक्ने पेशेंट का हार्मोनल इवैल्यूएशन नहीं करवाते हैं।
बिल्कुल, आई थिंक कराना भी नहीं चाहिए, बिकॉज आपने जैसे कहा मेजॉरिटी पेशेंट तो आपके रेगुलर ट्रीटमेंट से ही ठीक हो जाते हैं।
हम्म।
तो जो डिफ़िकल्ट पेशेंट्स हैं आई थिंक उसी में इकोनॉमिकल है और प्रूडेंट है कि हम उन्हीं को हम इवैल्यूएट कराएं, अननेसेसरी हम लोगों का इन्वेस्टिगेशन ना कराएं। तो फर्स्ट क्राइटेरिया तो मेरा यही रहेगा कि जो आपके लिए, जो आपको लगता है कि डिफिकल्ट टू ट्रीट है, आई थिंक उन्हीं को ही कराना चाहिए। जो मेजॉरिटी ठीक हो रहे हैं उनका है। बट एक चीज़ ये रहेगी कि जो भी आपके पास पेशेंट एक्ने के आते हैं, एक बार फीमेल पेशेंट पर्टिकुलरली उनसे एक बार साइकिल्स ज़रूर पूछ लीजिए कि उनके साइकिल्स कैसे हैं, बिकॉज अगर साइकिल्स भी इरेगुलर हैं तो even if they are lean, तो वो एक्ने प्लस इरेगुलर साइकिल्स में वो PCOD की तरफ जाते होंगे एंड फिर उसमें एक बनता है कि एक एंडोक्रिनोलॉजिस्ट की ओपिनियन हो जाए।
हम्म। हम्म। तो जिन लोगों को एक्ने है हमारे व्यूअर्स को, अगर वो फीमेल है, मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटीज़ है, तो डेफिनेटली उनको टेस्टिंग करवानी चाहिए अपनी।
चाहिए, बिल्कुल।
कौन से hormones है जो उनको टेस्ट करवानी चाहिए?
बेसिक hormones जो हम लोग हर PCOD में कराते हैं, एक हम लिवर फंक्शन टेस्ट कराते हैं बिकॉज बहुत सारे PCOD पेशेंट्स में हमने देखा है कि फैटी लिवर डिजीज़ होता है उनमें। फिर हम एक लिपिड प्रोफाइल कराते हैं, शुगर करा के देखते हैं, साथ में कभी-कभी कुछ केसेस में हम इंसुलिन कराते हैं। तो ये तो हो गए हमारे सेकेंडरी टेस्ट। बट अब मैं प्राइमरी टेस्ट बताऊँ तो एक थायराइड प्रोफाइल, एक प्रोलैक्टिन लेवल, एक डी एच ई एस और टेस्टोस्टेरोन जो उसको हम मेल hormones बोलते हैं वो, और एक L H F S H and estrogen जिनको हम फीमेल hormones बोलते हैं वो। तो हम इनका बैलेंस आउट करके देखते हैं कि इनकी बॉडी में मेल हार्मोन ज़्यादा है या फीमेल हार्मोन्स का रेशियो थोड़ा गड़बड़ा रहा है या कैसा है।
और मेन में जो डिफ़िकल्ट टू ट्रीट केसेस होते हैं, खासकर आई थिंक मेन की स्किन ज़्यादा ऑयली रहती है, तो डिसबायोसिस और जो सीबम प्रोडक्शन है बहुत ज़्यादा है, उन केसेस में आप कराते हो टेस्ट?
हम्म। नहीं, हम लोग मेन में नहीं कराते हैं बिकॉज मेन में हार्मोनल लेवल्स की प्रॉब्लम नहीं होती है, वो hormone even if they are at normal level वो रिसेप्टर लेवल पे ज़्यादा काम कर रहे होते हैं जिनको हम टेस्ट नहीं कर सकते हैं।
हम्म हम्म
तो टेस्टोस्टेरोन नॉर्मल रहेगा, फाइव अल्फा डी एच टी जो टेस्टोस्टेरोन का एक्टिव फॉर्म है वो भी नॉर्मल रहेगा, but at the level of skill five alpha D H T थोड़ा ज़्यादा काम कर रहा होगा जो हम टेस्ट नहीं कर सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
तो हम मेल में यूजली हम हार्मोन इवैल्यूएशन नहीं कराते हैं।
और ऐसे कोई हार्मोनल टेस्ट हैं जिससे हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि अगर हमें एक्ने तो हमारे बच्चे को एक्ने होगा या नहीं होगा? ऐसा कोई टेस्ट है जो हम एज अ प्रीएम्प्टिव करवा सकते हैं?
नहीं, ऐसा कोई टेस्ट नहीं है because नहीं, क्योंकि बच्चों के जो रिसेप्टर्स होंगे या बच्चों के जो होंगे वो दूसरे पार्टनर के थ्रू भी उसमें जीन्स आ रहे होंगे, तो आपके अकेले के प्रोपेंसिटी से नहीं डिपेंड करेगा कि बच्चे को भी होगा नहीं होगा।
कोई हार्मोनल इवैल्यूएशन नहीं है ऐसी? हम्म। हम्म।
हाँ, टेंडेंसी थोड़ी रहेगी, आपको है तो आपके बच्चे को भी हो सकता है, बट बिकॉज दूसरे पार्टनर के कौन से जीन्स आए हैं, वो किस तरह से अफेक्ट कर रहे हैं, वो हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते।
हम्म। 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 तो पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज़ की आपने बात की और बहुत लोग इससे सफ़र करते हैं, काफ़ी सारे मेरे पेशेंट्स हैं जो इससे सफ़र करते हैं।
हम्म।
थोड़ा बताओ कि PCOD होता क्या exactly?
So PCOD basically females में जिनमें बहुत सारे क्राइटेरियाज हैं PCOD को अब डायग्नोज करने के लिए, बहुत कन्फ्यूजन अभी भी इवन इन मेडिकल लिटरेचर चल रहा है कि हम एग्जैक्टली कैसे डायग्नोज करें, क्या करें। बट जो हम लोग फॉलो करते हैं PCOD के लिए तीन क्राइटेरियाज मीट होने चाहिए। अल्ट्रासाउंड पे ओवरीज में मल्टीपल सिस्ट होने चाहिए, इसीलिए पॉलीसिस्टिक बोलते हैं। साइकिल्स इरेगुलर होने चाहिए, डिलेड साइकिल्स होने चाहिए, बेसिकली जो मोस्ट कॉमन होता है। एंड थर्ड होता है कि किसी भी फॉर्म में आप में मेल hormones का एक्सेस होना चाहिए, तो या तो वो टेस्ट के थ्रू पता लगे, या जैसे आपने बताया कि एक्ने हो रहे हैं या हेयर फॉल हो रहा है या उनको मेल पैटर्न बॉल्डनेस हो रहा है या चेहरे पे दाढ़ी वगैरह हेयर ग्रोथ हो रहा है, तो उस तरह के अगर फीचर्स होते हैं तो हम उनको क्लिनिकल हार्मोन एक्सेस बोलते हैं, या फिर बायोकेमिकल अगर हम टेस्ट करा के देखें और ज़्यादा होते हैं।
हम्म। हम्म। ग्रोथ हो
तो इन तीनों में से अगर कोई भी दो क्राइटेरिया फिट होता है तो यूजली हम उनको PCOD की तरह मानते हैं।
और PCOD होता क्यों है? इसमें आ, क्या पेशेंट की कोई गलती होती है, कोई उनका लाइफस्टाइल प्रॉब्लम होती है, इस कारण PCOD होता है, या फिर it is just a matter of luck?
इसमें दो तीन कंपोनेंट्स होते हैं। एक कंपोनेंट तो होता है जिसको हम जीन्स बोलते हैं, जो, जो उनके पेरेंट्स से जो उनके जीन्स आए हैं उसका एक बहुत बड़ा रोल होगा जिसको हम कभी मॉडिफाई नहीं करते, नॉन मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर्स में जिनको गिना जाता है।
Hmm. Hmm. Hmm.
तो उसमें जो जीन्स हैं जो इंसुलिन रेजिस्टेंस कराते हैं, जिसके बारे में हम थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे, तो जो इंसुलिन रेजिस्टेंस कराते हैं उसकी वजह से डायबिटीज़ होता है, मोटापा होता है, लिवर डिजीज़ होती हैं, लिपिड कोलेस्ट्रॉल वगैरह ख़राब होता है, बेसिकली इंसुलिन रेजिस्टेंस होता है।
Hmm. हम्म।
इसी की वजह से, इसके ही चलते ओवरीज में सिस्ट बनते हैं, जिसकी वजह से थोड़े मेल हार्मोन्स, उन छोटे-छोटे सिस्ट से मेल हार्मोन्स ज़्यादा निकलते हैं। अब ये इंसुलिन रेजिस्टेंस का कुछ कंपोनेंट तो जेनेटिक होता है जो आप बदल नहीं सकते, बट बहुत मेजर कंपोनेंट होता है आपका वेट कितना है।
हम्म।
तो जो लोग ओवरवेट होते हैं, ओबीज होते हैं, उनमें इंसुलिन रेजिस्टेंस बढ़ता है।
हम्म।
तो ये मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर्स में आते हैं। ये वाली चीज़ें पेशेंट के हाथ में हैं एंड बहुत सारे लोग PCOD से क्योर कर लेते हैं अगर वो अपना वेट रिड्यूस कर लेते हैं।
तो जेनेटिक्स और ये लाइफस्टाइल दोनों का कॉम्बिनेशन है।
लाइफस्टाइल कॉम्बिनेशन।
कई बार मेरे पास पेशेंट्स आते हैं और वो बोलते हैं कि सर मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटीज़ नहीं है, बट मुझे PCOD है, मुझे ये बात पता है, तो ये पॉसिबल है?
हाँ, ये बिल्कुल पॉसिबल है बिकॉज़ जैसे मैंने कहा मेडिकल लिटरेचर में अभी भी बहुत कन्फ्यूजन है, बहुत कंट्रोवर्सीज हैं।
हम्म। हम्म।
तो जो लेटेस्ट गाइडलाइंस हैं उनके अकॉर्डिंग अगर एक्ने है या हिर्सुटिज्म है and even if cycles are not irregular तो भी हम उनको PCOD की तरह मान सकते हैं एंड वो एक्चुअली एक सिवियर फॉर्म ऑफ PCOD में गिने जाते हैं, तो वो भी PCOD होते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
एंड दूसरा एक बहुत बड़ा फैक्टर है कि बहुत सारे PCOD लड़कियों को साइकिल्स रेगुलर आएंगी बट वो नॉर्मल साइकिल्स नहीं होती, मतलब वो साइकिल्स शायद 28-30 दिन पे आ रही हों बट वो ओव्यूलेशन साइकिल, ओव्यूलेटरी साइकिल्स नहीं होती, they can be non ovulatory cycles.
हम्म। हम्म। इरेगुलर होती है। हम्म। hmm.
तो उनके लिए भी हम कभी-कभी कुछ टेस्ट करा के कंफर्म करते हैं कि नॉन ओव्यूलेटरी हैं, तो फिर वो PCOD में ही काउंट हो जाते हैं।
हम्म। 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 और क्यों लग रहा है आपको कि PCOD इतना बढ़ रहा है हमारी कंट्री में? Is diet the main factor और इसमें स्ट्रेस का भी कुछ इशू है, एक्सरसाइज लोग कम कर रहे हैं, व्हाट डू यू थिंक?
आपने 3-4 मेजर पॉइंट तो डॉक्टर अंकुर बता ही दीजिए।
हाँ।
एक तो डाइट तो है ही, मतलब पिछले अभी चाइल्डहुड ओबेसिटी का ही हर हम 5 साल पे देखते हैं तो डेटा बढ़ता जा रहा है।
हाँ।
अभी के इंडिया के डेटा के, यूएस के डेटा के हिसाब से तो 52% चाइल्डहुड ओबेसिटी है, इंडिया में अराउंड 30% आ चुकी है, अर्बन एरिया में उससे भी ज़्यादा है।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो यंग एज में जो हमारे एज में जब हम लोग थे तब इतने मोटापे नहीं देखा जाता था, बट अब स्कूल्स में जाओ तो अच्छे खासे हैवी वेट बच्चे देखने को मिलते हैं, तो ऑब्वियसली ये जाके PCOD में कन्वर्ट होंगे।
हाँ। हम्म।
सेकेंडली, मोटापे का कारण आपने दोनों चीज़ें बोला, diet, because fast food, high cholesterol, high fat diet बहुत ज़्यादा कॉमन हो चुका है। हम लोग अपना नॉर्मल होम कुक फूड की फ्रीक्वेंसी कम होती जा रही है एंड fast फूड की फ्रीक्वेंसी बढ़ती जा रही है, तो वो एक फैक्टर है।
हम्म।
प्लस लैक ऑफ एक्सरसाइज, बच्चे स्कूल से आते हैं, हम लोग शायद प्लेग्राउंड्स में जाते थे खेलने के लिए, आजकल वो ट्यूशन में चले जाते हैं, स्कूल में भी बैठ रहे हैं, ट्यूशन में भी बैठ रहे हैं, खेलने को कोई टाइम नहीं मिलता।
राइट।
सो ये तीन फैक्टर तो हैं।
यस।
Plus on top of that newer and newer data आ रहा है कि there are something called endocrine disrupting chemicals, E D Cs बोलते हैं, जो हमारे दिनचर्या के यूजेज में बहुत पाए जाते हैं। जैसे माइक्रोप्लास्टिक्स है जो आजकल हम लोग पढ़ते हैं कि सबके खानों में आ रहा है, तो these microplastics also interfere with some receptors at the level of brain, at the level of liver, and this leads to further insulin resistance and obesity.
हम्म। हम्म। जी। hmm. और जो हमारे व्यूअर्स PCOD से सफ़र कर रहे हैं उनको एक काफ़ी कॉमन क्वेश्चन रहता है कि रिप्रोडक्टिव लाइफ उनकी कैसी रहेगी, तो क्या चैलेंजेस आते हैं और उससे कैसे बच सकते हैं?
सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो रिप्रोडक्टिव लाइफ में आता है कि साइकिल्स इरेगुलर हैं, तो साइकिल जब इरेगुलर होते हैं तो कंसीव करने में प्रॉब्लम ऑब्वियसली आएगी, because नहीं पता कि किस टाइम पे ओव्यूलेशन हो रहा है, तो जो फ्रीक्वेंसी होती है वो बहुत मुश्किल हो जाती है मैच करनी।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरा बहुत बड़ा रीज़न होता है कि इवन if वो ओव्यूलेट टाइम पे कर रहे हैं, because hormonal imbalance चल रहा होता है, वो प्रेगनेंसी होल्ड नहीं कर पाते हैं, मतलब अबॉर्शंस के, मिस अबॉर्शन के थोड़ी फ्रीक्वेंसी, थोड़े चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ये बेसिकली मेजर प्रॉब्लम्स रहता है। इसमें ड्रग्स हमारे पास बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे अच्छे प्रोटोकॉल्स बन चुके हैं जिनको अगर हम फॉलो करते हैं तो लोग कंसीव कर पाते हैं। तो हम बिल्कुल साइंटिफिक तरीके से बिल्कुल एक एक चीज़ फॉलो करते करते we tell them and they are able to conceive, depending कि कितना इंटरवेंशन करना पड़ेगा। कुछ लोगों को सिर्फ दवाइयों में हो जाता है, कुछ लोगों को हमें आईवीएफ तक भी लेके जाना पड़ता है।
अब अगर मान लो किसी को PCOD है या PCOD के फीचर्स आ रहे हैं, ठीक है, तो सबसे पहले तो उसको जाना किसके पास है? उसको एंडोक्रिनोलॉजिस्ट के पास जाना है या गायनेकोलॉजिस्ट भी इन पेशेंट्स को देखते हैं, तो किसके पास जाना चाहिए उनको?
आई थिंक दोनों के पास जा सकते हैं।
अच्छा।
इसमें आई वुड नॉट से कि सिर्फ एंडोक्रिनोलॉजिस्ट होंगे, बट हाँ अगर मल्टीपल लेवल्स पे प्रॉब्लम हो रही है, फॉर एग्जांपल जैसे PCOD वाले पेशेंट्स को डायबिटीज़ भी होता है या प्री डायबिटीज़ होता है, कोलेस्ट्रॉल ख़राब होता है, लिवर में फैटी लिवर होता है, स्लीप में भी प्रॉब्लम हो, तो ये सारे जब फीचर्स आते हैं तो तब वी यूजली आस्क कि आप एंडोक्रिनोलॉजिस्ट के पास आओ, क्योंकि हम बाकी सारी चीज़ों को भी मैनेज कर पाएंगे।
हम्म।
गायनेकोलॉजिस्ट प्रिडोमिनेंटली PCOD में जो साइकिल्स इरेगुलरिटी वाला पार्ट होता है वो उनको ही मैनेज कर पाते हैं, बट जो बेस होता है weight loss and insulin resistance को काउंटर करना, उसके लिए कभी-कभी एंडोक्रिनोलॉजिस्ट की ज़रूरत पड़ ही जाती है।
हम्म। कब इंटरवेंशन लेनी चाहिए PCOD के पेशेंट्स को और कब उन्हें जाना चाहिए डॉक्टर को दिखाने, क्या-क्या ट्रीटमेंट ऑप्शंस हैं उनके लिए?
ओके, आई थिंक डॉक्टर को दिखाने तो बेस लाइन पे ही जाना चाहिए, क्योंकि एक बार पूरा इवैल्यूएशन हो जाना चाहिए।
हम्म।
सबसे बड़ा एक चीज़ होता है PCOD को हम तब लेबल करते हैं जब हम बाकी सारे जो कॉजेज़ होते हैं इन सारे फीचर्स को हम उनको रूल आउट करें।
हम्म। हम्म।
फॉर एग्जांपल साइकिल्स इरेगुलर हैं, दैट डजेंट मीन कि PCOD ही है, हो सकता है थायराइड की प्रॉब्लम चल रही हो, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अगर थायराइड करेक्ट हो गया तो सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी। हो सकता है वेट गेन भी थायराइड की वजह से था, उनको लगा हम मोटे हैं, साइकिल्स इरेगुलर हैं, उन्होंने PCOD समझ के अपने आप को ट्रीटमेंट करते रहे, बट थायराइड चेक नहीं कराया तो बेस, बेसिक डिजीज़ ही ठीक नहीं हुई तो वो परेशान होते रहेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
सो आई फील कि बेस लाइन पे एक बार डॉक्टर की विजिट एंड एक बार बेसिक टेस्ट तो हो जाने चाहिए। उसके बाद जो आप कह रहे हैं कि ट्रीटमेंट के क्या ऑप्शंस हैं, वो डिपेंड करता है कि पेशेंट का वेट कितना है, बीएमआई कितना है। बेसिकली हम उनका जज करते हैं कि मोटापा कितना है। अगर मोटापा सिग्निफिकेंट होता है तो हम यूजली उनको बोलते हैं कि आप पहले वेट कम करें, जिसके लिए डाइट एंड एक्सरसाइज हम रीइंफोर्स करते हैं। एंड साथ में हम बाकी टेस्ट के लिए देखते हैं, अगर मान लेते हैं डायबिटीज़ की तरफ वो जा रहे हैं तो कुछ हमारे पास दवाइयाँ हैं जो डायबिटीज़ को भी कंट्रोल करती हैं, साथ में PCOD को भी इनडायरेक्टली हेल्प करती है, जैसे मेटफॉर्मिन है, तो हम उन टैबलेट्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी केसेस में हम उनसे पूछते हैं कि उनकी दिक्कत क्या है, तो जैसे अगर उनको साइकिल से रेगुलर हैं तो हम ओसी पिल्स होते हैं, जो हार्मोनल पिल्स होते हैं, तो हम वो देते हैं। उससे भी साइकिल्स भी रेगुलर होती हैं, एक्ने भी कंट्रोल होता है, हिर्सुटिज्म जो चेहरे पे बाल होते हैं वो भी कंट्रोल होते हैं।
हम्म।
और अगर इनके दवाइयों के अलावा भी उनके जैसे एक्ने या चेहरे के बाल नहीं ठीक होते हैं तो एल्डेक्टॉन जैसे एक टैबलेट है जो मेल हार्मोन्स का एक्शन को कंट्रोल करती हैं, हम फिर वो टैबलेट्स भी इस्तेमाल करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये सब डिपेंड करता है कि पेशेंट का कितना सिवियरिटी था और उसको क्या-क्या सिम्टम्स थे और वो कितने सिम्टम्स से किन चीज़ों को लेके परेशान थे।
कुछ पेशेंट्स हैं मेरे पास PCOD के जो हमें ये बताते हैं कि जब तक वो दवाई खा रहे हैं तो वो मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटीज़ ठीक हो जाती है उनकी, बट जैसे ही वो दवाई बंद करते हैं तो वापस उनको प्रॉब्लम स्टार्ट होती है और वो देखने में भी इतने कोई ओबीस है नहीं, है ना, नॉर्मल है।
हम्म। नहीं है। हम्म।
तो इस टाइप के पेशेंट के लिए कोई होप है कि PCOD कभी ख़त्म होगा उनकी?
अनफॉर्चुनेटली उनके लिए बहुत आसान नहीं होता है। यूजुअली हमने ये देखा है कि फाइव टू सेवन परसेंट अगर weight loss भी वो कर लें, even if they are not so obese, तो ये रिवर्स होने की टेंडेंसी इंप्रूव हो जाती है।
hmm. हम्म। हम्म।
बट जो बिल्कुल लीन एंड थिन होते हैं, जिनका B M I less than twenty two, twenty one चल रहा होता है, उन केसेस को जो जिनको लीन PCOS बोलते हैं, उनके लिए प्रोबेबिलिटी बहुत कम होती है कि बिना दवाइयों के उनकी साइकिल्स रेगुलर रहेंगी या उनका PCOD कभी क्योर हो पाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
बहुत रेयर केसेस में जैसे जैसे एज एडवांस होती है, कभी-कभी हमने देखा है कि PCOD सेटल हो जाता है, But very rarely.
हम्म। हम्म। थायराइड की आपने बात की कि कितना इम्पोर्टेंट है और PCOD में भी इसका चेक हमें रखना चाहिए। तो थायराइड होता क्यों है? कुछ लोगों का टीएसएच क्यों बढ़ जाता है?
सो आप इस तरह से मानिए कि थायराइड एक फैक्ट्री है हमारे बॉडी में, जिससे थायराइड हार्मोन बन रहा है, जिससे पूरा बॉडी का संतुलन बना हुआ है, metabolism से लेके सारी चीज़ों में उसका रोल होता है। अब ये फैक्ट्री किसी कारण धीरे धीरे ये ख़राब होती जा रही है, नष्ट होती जा रही है, इसका मेंटेनेंस नहीं हो पा रहा, तो फैक्ट्री की प्रोडक्ट प्रोडक्शन कम हो जाएगा, तो थायराइड हार्मोन का लेवल बॉडी में कम होता जाएगा।
क्यों हो रहा है लेकिन डैमेज इसे?
हाँ, सो ये डैमेज इसलिए हो रहा है कि हमारी बॉडी के अंदर जो एंटीबॉडीज़ हैं, जैसे कोविड के टाइम पे हम वैक्सीन लगाते थे कि हमारे अंदर एंटीबॉडीज़ बने जो कोविड के वायरस को पहचाने और उसको नष्ट कर दें। किसी कारण जेनेटिक्स मान लो या कुछ पर्टिकुलर रीजंस हैं, प्रिडोमिनेंटली जेनेटिक्स होता है, जिसकी वजह से थायराइड के अगेंस्ट ही हमारी बॉडी एंटीबॉडीज़ बनाने लगती हैं। तो वो इवन if ये हमारा ही अंग है, वो उसको पहचान नहीं पाती, उनको लगता है कि ये कोई बाहर से आया है और इसको हमें नष्ट करना है। तो धीरे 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 वो उसको नष्ट करती रहती हैं, उस चक्कर में थायराइड हार्मोन की कमी होती जाती है एंड इसीलिए टीएसएच लेवल वो बढ़ता जाता है।
लेकिन आ, क्या कर सकता हूँ मैं इसको प्रिवेंट करने के लिए कि मेरे को थायराइड ना हो?
ऐसा अनफॉर्चुनेटली कुछ है नहीं।
हाँ।
25 साल 30 साल से बहुत सारे लोग बहुत सारी स्टडीज़ कर रहे हैं और अब सबने रियलाइज़ कर लिया है कि ये एक फॉर्म ऑफ ऑटो इम्यूनिटी है एंड अनफॉर्चुनेटली ऑटो इम्यूनिटी के लिए चाहे कोई भी ऑटो इम्यून बीमारी हो, हमारे पास कोई प्रिवेंटिव मेथड नहीं है, जस्ट कि हाँ lifestyle may be a healthy lifestyle can help, but as such कोई कंक्रीट साइंटिफिकली स्ट्रॉन्ग एविडेंस नहीं है कि मैं आपको बता सकूं।
हाँ। हम्म। hmm. hmm. दो जगह हैं जहाँ पे मेरी फिजिशियंस के साथ लड़ाई होती है और हमारा पेशेंट बेचारा शटल कॉक की तरह हमारे बीच में और फिजिशियन के बीच में मूव करता रहता है।
हम्म।
एक है थायराइड रिलेटेड हेयर लॉस, क्योंकि जब उनका थायराइड बड़ा होता है, हमने सारे कॉजेज रूल आउट कर लेते हैं, तो हम कहते हैं यार थायराइड तो आपको बड़ा हुआ है तो आप जाके चेक कराओ।
हम्म।
वहाँ से वापस आता है फिजिशियन के पास से तो बोलते हैं, वो कह रहे हैं कि इतने में हम दवाई नहीं स्टार्ट करेंगे।
हम्म।
फिर एक दूसरा होता है ज़ैंथेलाज्मा जिसे बोलते हैं, जो कोलेस्ट्रॉल डिपॉजिट्स होते हैं आई के ऊपर।
हम्म, हम्म, हम्म।
अब उसमें भी एलडीएल हल्का सा बड़ा होता है, 110 या कुछ होगा, तो फिर बोलेंगे फिजिशियन की ये सिग्निफिकेंट नहीं है, मैं दवाई पे नहीं रखूँगा।
हम्म।
बट मेरे लिए वो प्रॉब्लम है क्योंकि पेशेंट मुझसे आके पूछ रहा है कि डॉक्टर ने बोला ये तो नॉर्मल है, तो मेरे कोलेस्ट्रॉल डिपॉजिट क्यों नहीं जा रहे या फिर रेकर क्यों हो रहे हैं सर्जरी के बाद।
पेशेंट, हम्म। हम्म।
तो इन दोनों के बारे में बताओ कि फाइनल आंसर क्या है और कैसे हम पेशेंट को गाइड कर सकते हैं बेटर।
सो पहले थायराइड का अगर हम इशू उठाते हैं तो थायराइड में अ, एक एंटिटी होती है जिसको बोलते हैं Subclinical hypothyroidism.
हम्म।
इसका सिंपल अर्थ ये होता है कि आपका टीएसएच नॉर्मल लिमिट से ज़्यादा है मगर 10 से कम है।
हम्म।
तो नॉर्मल लिमिट जो अगर माने तो वो 4 की अगर हम मान लेते हैं तो 4 से 10 के बीच में जब टीएसएच होता है तो इसको हम Subclinical hypothyroidism बोलते हैं। इसका मतलब अर्थ बहुत सिंपल है कि आपका फैक्ट्री पूरी तरह से काम नहीं कर रहा है, बट इतना काम कर रहा है कि जितनी बॉडी को ज़रूरत है थायराइड हार्मोन बनाने की वो उतना बना पा रहा है, जितना बेसिक ज़रूरत है।
तो इन कंडीशंस में जो 4 से 10 का टीएसएच होता है यूजुअली हम ट्रीट नहीं करते हैं, क्योंकि हमारे पास बहुत बड़ा एविडेंस है, बहुत बहुत ह्यूज एविडेंस है कि पेशेंट को इससे कोई फ़ायदा नहीं हुआ था। जब हमने इन लिमिट्स पे ट्रीट करा था, थायराइड हार्मोन दिया था, तो पेशेंट को किसी भी फैक्टर में, किसी भी कंपोनेंट में इंप्रूवमेंट नहीं लगा था। तो यूजुअली हम लोग अब इसको ट्रीट नहीं करते हैं। एंड बट अगर 10 से ऊपर होता है तो हम ट्रीट ज़रूर करते हैं, चाहे कोई भी वैल्यू रहे, कोई भी रीज़न रहे।
हम्म।
जहाँ आपने दूसरा बोला ज़ैंथेलास्मा, जिसको आइज़ के आग चारों ओर जो कोलेस्ट्रॉल डिपॉजिट होता है, तो इसमें प्रॉब्लम ये होती है कि एलडीएल लेवल्स तो नॉर्मल होंगे या नॉर्मल से थोड़े से बड़े होंगे, बट बॉडी की टेंडेंसी है कि उन कोलेस्ट्रॉल को जो ब्लड में चाहे वो 70 भी 80 भी चल रहा हो, बॉडी की टेंडेंसी है कि उन कोलेस्ट्रॉल को एक्सट्रैक्ट करके वो इस एरिया में डिपॉजिट कर दें। तो इस टेंडेंसी को हम काउंटर नहीं कर सकते। अगर हम 110 कोलेस्ट्रॉल को 80 पे भी ले आएँ दवा शुरू करके, वो बॉडी की टेंडेंसी तो रहेगी कि वो वहाँ से उठा के वो आइज़ पे डिपॉजिट करेगा।
हम्म। हम्म।
So we don't have any drug to decrease the tendency. हम कोलेस्ट्रॉल ज़रूर कम कर सकते हैं, बट हम टेंडेंसी नहीं कम करेंगे तो वो डिपॉजिशन तो होता रहेगा।
हम्म। हम्म। इसलिए जिन लोगों को नॉर्मल एलडीएल के बावजूद कोलेस्ट्रॉल डिपॉजिट होता है तो हम उन्हें पहले ही काउंसिल कर देते हैं कि हाई चांस है कि ये रेकरेंस है, क्योंकि रेकरेंस होगा क्योंकि कॉज है नहीं कुछ, कोलेस्ट्रॉल तो आपका नॉर्मल है।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल डॉक्टर अंकुर, वही।
बहुत सारी डिजीज़ जो है क्रॉनिक होती है स्किन में और आई थिंक एंडोक्राइनोलॉजी में भी थायराइड और PCOD, काफ़ी सारे पेशेंट्स हैं जो इसके लिए होम्योपैथी, आयुर्वेदा या फिर ऑल्टरनेटिव मेडिसिन प्रेफर करते हैं, क्रॉनिक डिजीजेज है, तो उनमें कुछ सोल्यूशंस हैं इनके अच्छे?
हम्म। जितना अभी तक मेरा एक्सपीरियंस रहा है कि मैंने ये देखा है कि जो लोग जाते हैं वो यूजुअली एक डेढ़ महीने के बाद, छः महीने के बाद वापस आ ही जाते हैं कि हमने ट्राई किया था, नहीं हुआ और ख़राब हो गया स्थिति, तो वो वापस आते हैं। एंड कुछ लोग जो वापस नहीं आते हैं, हम लोगों ने एक स्टडी भी करी थी, उसमें हमने देखा कि जो होम्योपैथिक की मेडिसिन देते हैं वो थायराइड के लिए, उसमें एक्चुअली थायराइड दवा होती है।
ओके।
हाँ, तो वो लेबल उसको होम्योपैथिक दवा के नहीं, वो तो वो डिब्बी में आती है, तो I don't know the name, unlabelled रहती है जो उनको वो देते हैं, उसमें भी अल्टीमेटली हमने देखा तो थायराइड की मेडिसिन मिली होती है।
क्या नाम है उस मेडिसिन का? अच्छा, unlabelled रहती है। अच्छा। अच्छा, ओके। और कुछ सप्लीमेंट्स अवेलेबल है मार्केट में PCOD थायराइड को ट्रीट करने के लिए? माइनो इनोसिटॉल एक है, उसका कितना रोल है और बाकी और कोई सप्लीमेंट जो यूज़फुल हो हमारे हमारे व्यूअर्स के लिए?
हम्म। सो मायोइनोसिटॉल का धीरे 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 रोल आ रहा है एंड अब मेडिकल कम्युनिटी ने भी उसको एक्सेप्ट करा है कि कुछ सर्टेन कंडीशंस में जब क्राइटेरियाज मीट होते हैं तो it works very well.
हम्म। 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 क्या क्राइटेरिया, किसको लेना चाहिए मायोइनोसिटॉल?
उसके लिए थोड़े लैब टेस्ट कराने होते हैं, हमें थोड़ा देखना होता है कि इंसुलिन रेजिस्टेंस किस लेवल पे ज़्यादा है, लिवर के लेवल पे ज़्यादा है या ओवरी के लेवल पे ज़्यादा है।
अच्छा।
तो वो थोड़े टेस्ट करके थोड़ा सा पेशेंट प्रोफाइल देख के हम ज़्यादा बेटर उसको समझ पाते हैं। बट मायोइनोसिटॉल और is an acceptable form of treatment, but it will only work if certain conditions are met, मतलब not फॉर एवरीवन।
मैं मैं तो बहुत ज़्यादा प्रिस्क्राइब नहीं करता हूँ, बट मैंने कई सारे डर्मेटोलॉजिस्ट को देखा है सैशेज मायोइनोसिटॉल के प्रिस्क्राइब करते हैं।
हाँ।
बहुत सारे पर्चे मेरे पास आते हैं जिसमें उनका लिखा होता है।
हम्म।
तो कोई स्पेसिफिक टेस्ट होते हैं जिसके बाद ये करना चाहिए, या फिर किसी का भी जिसका वेट ज़्यादा है, देखने में लग रहा है पेशेंट को शायद इंसुलिन रेजिस्टेंस हो सकता है, एकेंथोसिस हो रहा है, तो हम उसको दे सकते हैं?
मायोइनोसिटॉल देने के लिए मेरा एक वो रहेगा कि हमेशा जब भी दें तो एटलीस्ट मेटफॉर्मिन के बाद दें या मेटफॉर्मिन के साथ दें।
हाँ।
आइसोलेटेड मायोइनोसिटॉल इतना इफेक्टिव नहीं पाया गया है।
नहीं हो। वेट गेन के बारे में social media में बहुत सारा कंटेंट बनता है और हर कोई इसके बारे में बात कर रहा है। वहाँ पे डाइटिशियंस हैं, वहाँ पे फिटनेस एक्सपर्ट्स हैं, वहाँ पे कुछ डॉक्टर्स हैं, और कई बार मुझे लगता है कि शायद ये जो नॉलेज दे रहे हैं वो अप्रोप्रिएट नहीं है, इसलिए ख़ास मैं ये पॉडकास्ट करना चाहता था। तो अब वेट गेन के बारे में बात करते हैं, क्यों होता है वेट गेन, सिंपल साइंस क्या है वेट गेन की?
अगर आप सिंपल साइंस पूछेंगे तो उसको मैं चार लेटर में बता सकता हूँ, जिसको हम बोलते हैं CICO, C I C O, calorie in calorie out.
अच्छा। hmm. Okay.
आप अपनी बॉडी को एक तिजोरी की तरह समझ लीजिए, आप कितना पैसा उसमें डाल रहे हैं और कितना उसमें से निकाल रहे हैं।
हम्म।
जो जितना बचेगा वो आपका end of the year profit है या आपका कलेक्शन है।
हम्म। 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 हम्म।
वही सेम एनालॉजी हम वेट गेन के लिए हम कर सकते हैं कि आप कितनी कैलोरी इंटेक कर रहे हैं और आप कितना at the end of the day उसको खर्च कर पा रहे हैं। जो भी एक्सेस बचेगा वो फैट में स्टोर होगा और वो वेट गेन में कंट्रीब्यूट करेगा।
और तो चाहे वो calories good source, healthy source of food से आए या बैड सोर्स से आए, अगर कैलोरी इंक्रीज होएगी तो वेट गेन होगा, ये हम बात में क्लियर है, राइट?
यस यस तो सीको बहुत बेसिक लेवल पे मैं आपको बता रहा हूँ कि CICO is the base of it, but obviously weight gain के और बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो विद टाइम उन पे उस पे प्ले करते हैं।
हम्म। hmm. हम्म। क्या क्या फैक्टर्स हैं ये और?
जैसे सबसे बड़ा तो मैंने अभी कुछ टाइम पहले वर्ड यूज़ करा E D C, endocrine disrupting chemicals.
हम्म। हम्म।
तो इसका बहुत बड़ा रोल प्ले हो रहा है हमारे वेट गेन में।
हम्म। हम्म।
तो एक अगर मैं इसे एग्जांपल दूं तो पैराबिन्स करके होते हैं, जो हम जैसे प्लास्टिक के जो कंटेनर्स होते हैं जिनमें हम खाना गर्म करते हैं या जोमेटो या स्विगी से जो डिलीवरी बॉक्स आते हैं जो पतले प्लास्टिक होते हैं, उनको जब हम बार बार रीहीट करते हैं उनमें, तो उसमें से कुछ केमिकल्स हमारे खाने में रिलीज़ होते हैं।
हम्म। हम्म।
एंड ये केमिकल्स हमने देखे गए हैं कि ये हमारे वेट गेन में बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं।
हम्म।
मल्टीपल मैकेनिज्म से हार्मोन डिस्टर्ब करते हैं, जो हमारा वेट सेट पॉइंट है, हाइपोथैलेमस में एक वेट सेट पॉइंट होता है, उसको डिस्टर्ब करते हैं, उसका लेवल थोड़ा सा इंक्रीज़ करा देते हैं, तो हमारी बॉडी को लगता है कि हमारा नॉर्मल वेट ये होना चाहिए था। तो ये कुछ फैक्टर्स हैं जो अब रिसेंट टाइम्स में पाए गए हैं।
किसमें करना चाहिए खाना गर्म?
आइडली तो टपरवेयर जैसा होना चाहिए जिसमें से लीक नहीं करता है, या जो उससे पहले जो होता था, जो you know we should store food in तांबे के बर्तन जो हमारे पूर्वज वगैरह यूज़ करते थे वो, बट ऑब्वियसली अब गर्म करने के लिए तो हमें कुछ माइक्रोवेव सेफ यूज़ करना पड़ेगा, तो Tupperware is a good, glass is perfect, yes glass is very good.
हम्म। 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 Glass is okay. Hmm. Hmm. दो लेडीज साथ में आएंगी, वो ज़रूर बोलेंगी कि यार मेरा वेट जो है, मैं कुछ भी खाती हूँ तो फटाफट गेन हो जाता है और ये इसका वेट गेन नहीं होता है, तो क्या इसके पीछे की साइंस है?
सबसे बड़ा तो ये तो ना एक मिथ होता है, है ना?
अच्छा।
अगर हम लोगों ने ये बहुत बार देखा, जो लोग आते थे, हर किसी का होता है कि मेरी बेटी या मैं तो कुछ नहीं खाती, मेरे को तो हवा ही लग जाती है, है ना?
हाँ, हाँ, हाँ,
एंड हमने जब उनको बोलते हैं कि आप ना जो भी खा रहे हो आप उसको लिस्ट करके मेरे पास दो दिन के बाद आना।
हाँ,
एंड जब भी हम उनकी और उनसे हम पहले पूछते थे आपको क्या लगता है आप कितनी कैलोरी खा रहे हो, तो वो यूजली हमेशा अपने आप को अंडर एस्टिमेट करेंगे कि हम बारह सौ से ज़्यादा तो खाते ही नहीं हैं।
हम्म,
एंड जब भी वो प्रॉपर डिसिप्लिन की तरह लिख के लाती थी, उन सबकी कैलोरीज उनके एस्टिमेट से फिफ्टी सिक्सटी परसेंट एट्टी परसेंट ज़्यादा होती है।
हम्म, हम्म,
तो प्रॉब्लम क्या होती है, मैं कुछ नहीं खा रही, वो हमेशा वो प्लेट में कितनी रोटी है ना उससे काउंट होता है, बट दिन भर में वो जो बीच बीच में चल रहे हैं वो कोई काउंट नहीं करता कि ये तो हम खाना नहीं खा रहे हैं ना।
हाँ, हम्म, हम्म, हम्म। अब मान लो हमारे किसी व्यूअर का वेट ज़्यादा है, तो क्या स्ट्रैटेजी उन्हें फॉलो करनी चाहिए कि उनका weight loss स्टार्ट हो जाए?
तो जैसे जो मैंने बेस बोला, जो उनके हाथ में है वो है सीको। आप कितनी कैलोरी इन कर रहे हो, कितनी आप कैलोरी एक्सपैंड कर रहे हो, आप खर्च कर रहे हो। तो अगर आप दिन में आप सत्रह सौ कैलोरी खर्च करते थे और आप अट्ठारह सौ खा रहे थे, तो आप दिन का सौ बचा रहे थे। इसी को अगर आप रिवर्स कर दो और आप चौदह सौ खाने लगो और दो हज़ार खर्च करने लगो, सत्रह सौ से दो हज़ार पहुंचने के लिए आपको एक्सरसाइज करना है, आपने तीन सौ कैलोरी वहाँ बढ़ा दिया और थोड़ा सा खाना कट कर दिया, तो जो छः सौ कैलोरी का जो डेफिसिट होगा ये विद टाइम आपका weight loss में हेल्प करेगा। सो बेसिक जो घर बैठे बैठे व्यूअर जो कर सकते हैं वो यही है कि थोड़ा सा कैलोरी काउंट करें, एस्टिमेट करें कि हम दिन भर में कितना खाते थे, उसको कट डाउन करें और किसी फॉर्म में कैलोरीज को बर्न करना इंक्रीज करें, तो डेफिसिट अपने आप weight loss में कन्वर्ट होगा।
बट ये तो बहुत मुश्किल है करना, क्योंकि जब आप जिम जाते हो और जिम हैवी जिम जिस दिन करते हो उस दिन आपके आपको भूख ज़्यादा लगती है, तो कैसे कंट्रोल करेंगे हंगर?
हाँ, सो जिम में बहुत इजी है कि आप जैसे जैसे मसल बिल्ड करते जाएंगे आपका बेसिक metabolism इंक्रीज़ होता जाएगा। तो चाहे आप उस दिन ज़्यादा भी खा रहे हैं, but because muscle mass increase हुआ, बॉडी की रिक्वायरमेंट इंक्रीज़ हुई, वो अपने आप थ्रू आउट द नाइट जैसे जो एनर्जी बर्न होगी वो उसको कॉम्पनसेट कर लेगा। सेकेंडली, जो आप खाना खा रहे हैं आप उसको हेल्दी फूड में कन्वर्ट कर लीजिए। आप घर आके जब आपको भूख ज़्यादा लग रही है, you can take more protein diet and less of carbohydrate and fat diet. तो बेसिक कैलोरी जो काउंट होती है वो कार्बोहाइड्रेट एंड फैट से काउंट होती है।
हम्म, अच्छा,
प्रोटीन जो है वो आपके मसल बिल्डिंग में यूज़ हो जाता है। तो खाना तो आपने अपना पेट भरने के लिए खा लिया, बट क्योंकि उसमें कंपोनेंट ऑफ प्रोटीन ज़्यादा था तो आपने अल्टीमेटली Calorie deficit ही रहे आप।
हम्म। अगर मैं Calorie deficit करना चाहता हूँ, मेन स्ट्रगल क्या होती है कि आपको इरिटेबिलिटी आती है, आपको अच्छा नहीं लगता है, आपको मन करता है मैं कुछ जाके खा लूँ, तो उस अर्ज को कैसे कंट्रोल करें अगर हमें weight loss करना है, या फिर कंट्रोल करना भी चाहिए या नहीं करना चाहिए?
देखिए, करना तो पड़ेगा अगर आपको Calorie deficit में जाना है तो वो अर्ज तो कंट्रोल करना पड़ेगा, बट कुछ कुछ स्ट्रैटेजीज होती हैं जो लोग अपने हिसाब से, हर बंदा अपनी कुछ कुछ इवॉल्व करता है।
हम्म, हम्म। कुछ स्ट्रैटेजीज आप बताएंगे?
जैसे यूजली I ask them कि आप पानी थोड़ा ज़्यादा पीजिए, बिकॉज जो एक इरिटेबिलिटी का फैक्टर होता है जब आपका पेट में हंगर की फीलिंग आती है कि एम्प्टी स्टमक है, तो you can fill it up with drinking water.
हम्म,
तो चार पाँच लीटर अगर वो बीच बीच में पानी पीते रहेंगे तो वो थोड़ा सा स्टमक डिस्टेंट होता है, तो वो जो हंगर hormones हैं वो कम हो जाते हैं।
हम्म, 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 हम्म,
फिर दोबारा वाटर एब्जॉर्ब हुआ, फिर से स्टमक कोलैप्स हुआ, वो hormones ज़्यादा रिलीज हुए, आपने फिर से पानी पी लिया, आपने स्टमक को डिस्टेंड कर दिया। तो जितनी बार आप स्टमक डिस्टेंड करेंगे वो hormones की टेंडेंसी कम हो जाएगी, because stomach को लगता है मेरा I am full.
हम्म। हम्म।
दूसरा स्ट्रैटेजी होता है कि you take low calorie food, जैसे खीरा है, गाजर है, मूली है, ये आप खा रहे हो, they are predominantly fibres, तो आप खा रहे हो, आपके मुंह को, आपके पेट को तो डिस्टेंड हो गया, बट ऑब्वियसली कैलोरीज नहीं गई, तो इनको नेगेटिव कैलोरीज या एम्प्टी कैलोरीज जो होता है उस तरह के।
हम्म। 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 हम्म।
ब्रोकली जैसे बहुत अच्छा है, ब्रोकली चबाने में जितनी कैलोरी बर्न होती है उतनी कैलोरी डाइजेस्ट करने में भी नहीं होती, तो अल्टीमेटली आप खा रहे हो but actually you are burning calorie while you are eating it.
हम्म। हम्म।
तो इस तरह के सैलेड्स एंड फूड्स को फिर I ask कि आप ये यूटिलाइज कर सकते हैं।
अगर हम ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर की बात करें तो किस तरीके से हमारे जो मैक्रोज होते हैं जैसे प्रोटीन, कार्ब और फैट्स, उनको हमें कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना चाहिए आइडियली?
आइडियली तो एक इन्वर्स पिरामिड हम लोग पढ़ते थे, जो पिरामिड सिस्टम होता था जिसमें बेस में हमारे मैक्रोज होते थे एंड जैसे जैसे हम ऊपर जाते थे विटामिन्स वगैरह होते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैक्रो का डिस्ट्रीब्यूशन जो यूजली माना जाता है प्रैक्टिकली वो ये होता है कि 40 carbs, 40% around protein and 20% के अराउंड फैट्स। एंड उन फैट्स में भी we prefer to have more of unsaturated fatty acids and less of saturated fatty acids and very little of trans fatty acids.
हम्म। hmm. हम्म।
इस तरह से हम लोग अपने मैक्रोज डिवाइड करते हैं। कभी-कभी कुछ लोग उसको 60, 30 एंड 10 भी कर देते हैं, वो वेरी करता है। बट मेन यही है कि हमें अपने प्रोटीन्स ज़्यादा रखने हैं, कार्ब्स एंड फैट्स जितना हम रिड्यूस कर सकें उतना हमें करना चाहिए।
हर मील में
जितना आप कर सकें हर मील में उतना अच्छा है। I would say 40% of protein तो हर मील में आपका होना चाहिए, जितना आप टोटल कैलोरी खा रहे हैं, जितना आप टोटल इंटेक कर रहे हैं।
क्या खाने के लिए आप बोलेंगे पेशेंट्स को? जैसे प्रोटीन के भी अलग-अलग सोर्सेज हैं, चिकन है, फिश है, एग है, वेजिटेरियन सोर्सेज है, what is the better source of protein?
I think better sources में तो जो अभी हमारे पास प्रेजेंट एविडेंस है कि जो प्लांट बेस्ड प्रोटीन्स होते हैं they are obviously very good, they are much better, followed closely by fish based proteins.
अच्छा, Okay.
And the worst are the lean meats and the red meats, जो जैसे बीफ होते हैं वो होते हैं, उनमें क्योंकि हाई कोलेस्ट्रॉल कंटेंट होता है तो usually they are considered lower when it comes to the source of protein. Also absorbability का जो फैक्टर होता है तो plant based proteins are easily absorb by our body as compare to poultry और मीट।
hmm. हम्म, तो according to you plant based protein are better than even white meat जिसको बोलते हैं, चिकन और फिश, उससे भी बेटर है?
हाँ, नहीं, fish is very good source of protein, but अगर हम फिश और चिकन को अलग अलग करें तो मतलब फिश एंड चिकन को हमें अलग ही करना चाहिए Because वो डिफरेंट सोर्सेज में काउंट होते हैं एंड उनका एब्जॉर्प्शन थोड़ा डिफरेंट होता है।
हाँ। हम्म। No, but vegetarian source is better than chicken?
I think so.
आपने वीगनिज्म की बात की, विराट कोहली, सुनील छेत्री की कई सारी वीडियोस हैं social media पे जो ट्रेंड कर रही हैं कि कैसे वीगन होने के बाद उनकी रिकवरी पीरियड बेटर हो गए।
मुझे नहीं लगता इन क्लेम्स में कोई एविडेंस बेस्ड है, अगर आप मुझसे साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू से पूछें, बिकॉज हमारी किताबों में या हमारे लिटरेचर में ऐसा कुछ नहीं है कि वीगन डाइट से रिकवरी बेटर होती है। हाँ, वीगन प्रोटीन थोड़ा ईजिली एब्जॉर्ब होता है, बट इससे रिकवरी का मुझे नहीं लगता कोई डायरेक्ट कोरिलेशन होगा।
हमेशा एक डिबेट होता है वेजिटेरियंस और नॉन वेजिटेरियंस के बीच में कि क्या ज़्यादा हेल्दी है। आपने बोला कि प्रोटीन ज़्यादा खाना चाहिए, तो इसका मतलब नॉन वेज डाइट बेटर है।
हम्म। हाँ, सो जैसे आपने कहा कि प्रोटीन की अगर हम बात करें तो non vegetarians obviously have more protein in their diet by the virtue of eating meat. But uh, बहुत एविडेंस नहीं है कि plant based versus non vegetarian proteins में क्या डिफरेंस होता है। बट जैसे एज एन एग्जाम्पल कि ब्लू जोन फिनोमिना था, जहाँ ज्योग्राफी में देखा गया कि कुछ स्पेसेस हैं, कुछ प्लेसेस हैं जहाँ पे 80 ईयर्स से ज़्यादा लोग प्रिडोमिनेटली रहते हैं एंड बहुत परसेंटेज ऑफ पॉपुलेशन 100 को भी क्रॉस करते हैं। तो जब उनका एनालिसिस करके देखा गया तो पाया गया कि उनकी डाइट जो है वो प्रिडोमिनेटली प्लांट बेस्ड थी as oppose to non vegetarian diet. तो इस तरह के छोटे-छोटे एविडेंसेस हैं जो हमें पॉइंट करते हैं कि maybe plant based protein can be a better source than non vegetarian protein. But as such कोई क्लियर कट एविडेंस या क्लियर कट रिजल्ट नहीं है एंड आई थिंक ये डिबेट अभी बहुत लंबे टाइम तक चलती रहेगी।
इंटरमिटेंट फास्टिंग social media में काफ़ी ट्रेंड कर रहा है, तो क्या वो हेल्प करता है weight loss में?
साइंटिफिकली कोई भी हम जब कंपैरिजन करते हैं तो हम डेटा देखते हैं। तो 2023 में NEJM जो बेस्ट जर्नल है हमारे मेडिसिन का, they actually compared intermittent fasting with regular diet and उन्होंने ये देखा कि intermittent fasting versus regular diet में जिसमें कैलोरी रिस्ट्रिक्ट करी हुई थी, जैसे अगर जो पार्टिसिपेंट हैं अगर वो 1800 कैलोरी नॉर्मल खा रहे थे, अगर हमने उनको 1400 कैलोरी पे रखा और उनको इंटरमिटेंट फास्टिंग पे रखा, तो दो चीज़ें उन्होंने पाई गई। एक तो इंटरमिटेंट फास्टिंग जो कर रहे थे वो इनवेरिएबली, क्योंकि वो कम टाइम में खाना खा रहे थे, वो 1400 कैलोरी ही खा पाते थे। और दूसरा जिनका हमने 1400 रिस्ट्रिक्ट करा, उन दोनों में कोई कंपैरिजन नहीं था when it came to weight loss. Both of the participants lost weight and दोनों में कोई डिफरेंस नहीं था कि इंटरमिटेंट फास्टिंग वालों ने ज़्यादा लूज़ करा। सो बेसिकली जो उसका कंक्लूजन ये था कि इंटरमिटेंट फास्टिंग से weight loss जो होता है वो सिर्फ इसलिए होता है क्योंकि हम कैलोरी रिस्ट्रिक्ट डेफिसिट में जाते हैं।
Calorie deficit पे जा रहे हैं।
तो अगर आप नॉर्मल अपने डाइट में भी कैलोरी डेफिसिट में चले जाएंगे तो you will lose the same quanta of weight. अगर आप वो नहीं कर पाते और आपको लगता है कि इंटरमिटेंट फास्टिंग से आप उस कैलोरी डेफिसिट में जा सकते हैं तो obviously it works for you.
एक और डाइट है कीटो डाइट, क्या क्या रिस्क है इसके और क्या ये हेल्प करता है weight loss में?
सो कीटो डाइट में जो मेन प्रिंसिपल है वो ये है कि हम कार्ब्स बहुत कम करते हैं और हम प्रिडोमिनेंटली फैट एंड प्रोटीन पे जाते हैं, जिसकी वजह से बॉडी कीटोन्स प्रोड्यूस करते हैं। साइंटिफिकली या फिजियोलॉजिकली अगर हम देखें तो उसके कुछ एडवांटेजेस होते हैं। जैसे सबसे पहले तो कीटोन्स जब प्रोड्यूस होता है तो हमारा weight loss होता है because urine के थ्रू हमारे glucose and ketones excrete out होते हैं, तो थोड़ा सा वाटर डेफिसिट में पेशेंट जाते हैं। तो कीटो डाइट में हमेशा पहले दो हफ्ते में पार्टिसिपेंट्स और पेशेंट्स को लगता है कि हमने weight loss करा, बट वो बेसिकली वाटर लॉस होता है more than anything. But overall again अगर आप कैलोरी रिस्ट्रिक्ट कर पा रहे हैं डिस्पाइट हैविंग हाई फैट, तो you will be able to lose weight.
हम्म
अब जहाँ तक रहा डिसएडवांटेजेस के, कीटो डाइट के कुछ सर्टेन डिसएडवांटेजेस हैं एंड कुछ रिस्क भी हैं जहाँ पे हम बिल्कुल मना करते हैं। जैसे डायबिटीज़ पेशेंट्स को हम बिल्कुल मना करते हैं, स्पेशली जो इंसुलिन पे हैं या जिनका बहुत ख़राब डायबिटीज़ होता है कि आप मत करें, क्योंकि वो वैसे ही कीटोन्स के रिस्क में होते हैं। अगर वो और प्रोड्यूस करेंगे तो वो हॉस्पिटल में भी लैंड कर सकते हैं इन इमरजेंसी, जिसको हम डी के ए बोलते हैं।
हम्म हम्म
दूसरा, जिन पेशेंट्स को हार्ट की कंडीशन है या जिनको सीजर्स की टेंडेंसी है, हम उनको भी मना करते हैं कि कीटोन डाइट ना लें, क्योंकि उनकी कभी-कभी शुगर जब लेवल ड्रॉप कर जाते हैं तो वो ये सारे जो बेसलाइन डिजीज़ हैं वो मैनिफेस्ट कर सकती हैं। एंड थर्ड, जो पाया गया है कि इनिशियली कुछ मंथ में, in the early period up till a month, जब कीटोन डाइट पे लोग जाते हैं तो उनका ब्रेन एक्टिविटी, कंसंट्रेशन ये भी रिड्यूस होता है।
हम्म।
तो इसलिए हम पढ़ने वाले बच्चों को रिकमेंड नहीं करते हैं कि वो कीटो डाइट एक्सपेरिमेंट करें।
डाइट से स्टिक नहीं कर पा रहा हूँ, एक्सरसाइज बढ़ा दी है, बट फिर भी वेट कम नहीं हो रहा है।
अगर ऐसे कंडीशंस में जब डाइट और एक्सरसाइज के बाद weight loss अचीव नहीं होता है तो फिर हमारे पास कुछ मेडिसिन्स हैं जिनको हम यूटिलाइज़ कर सकते हैं। आ, इंडिया में एक ही मेडिसिन अभी अप्रूव्ड है जिसको हम ऑर्लिस्टैट बोलते हैं, जो काम करती है by inhibiting the absorption of fat. आप जो भी खाने में जो भी आप फैट खा रहे हैं वो आंतों में ही रुक जाएगा, वो शरीर में एब्जॉर्ब नहीं होगा। तो उसकी वजह से अगले दिन आपको चिकनाहट वाला स्टूल पास होता है, जो एक साइड इफेक्ट होता है। कुछ लोगों को डायरिया भी हो जाता है। बट इससे हमने देखा है कि around five to ten percent weight loss over six months achieve कर पाते हैं। ये एक मेडिसिन है जो आपके एंडोक्रिनोलॉजिस्ट या फिजिशियन यूज़ कर सकते हैं।
कोई बहुत सीरियस साइड इफेक्ट नहीं है।
इसके अलावा कोई बहुत सीरियस साइड इफेक्ट्स नहीं है।
एक weight loss ड्रग जो कि ब्लैक मार्केट में ट्रेंड कर रहा है वो है ओजेम्पिक, उसके बारे में कुछ बताइए।
So Ozempic is semaglutide.
हम्म
Semaglutide एक न्यू मॉलिक्यूल है जो तीन चार साल पहले अवेलेबल हुआ था मार्केट में। सो, ये एक हार्मोन का भाई है जो हमारी बॉडी में नॉर्मली प्रोड्यूस होता है खाना खाने के बाद, और ये दो काम करता है।
हम्म
खाना खाने के बाद ये हार्मोन ब्रेन पे एक्ट करता है और ब्रेन को बताता है कि मैंने खाना खा लिया, मुझे और खाना खाने की आवश्यकता नहीं है।
हम्म
साथ में ये पैंक्रियाज पे भी काम करता है और उससे इंसुलिन सिक्रीट कराता है, जिससे कि खाना खाने के बाद जो भी आपने कार्बोहाइड्रेट्स खाए हैं वो आपके बॉडी में एब्जॉर्ब होने लगे। तो यही मॉलिक्यूल जब हम यूज़ करते हैं तो वो डायबिटीज़ भी कंट्रोल कराता है एंड वो ब्रेन पे एक्ट करके ये भी बताता है कि भूख नहीं लग रही है या भूख नहीं लगनी है क्योंकि मैं खाना खा चुका हूँ। तो ओजेम्पिक बेसिकली इंजेक्टेबल फॉर्म में आता है जो हर हफ्ते लगाया जाता है।
भारत में ओजेम्पिक अवेलेबल नहीं है, तो इसका एक ओरल फॉर्मुलेशन, एक ओरल ड्रग है जिसको राइबल्सस बोलते हैं, जो इंडिया में डायबिटीज़ के लिए अप्रूव्ड है, Weight loss के लिए अभी अप्रूव्ड नहीं है, बट हम लोग बहुत पेशेंट्स में ऑफ लेबल इसको यूज़ करते हैं एंड इसका बहुत अच्छा रिजल्ट हमने देखा है।
तो ये जो ब्लैक मार्केट में ड्रग मिल रहा है ओजेम्पिक और जो ड्रग वैसे आप यूज़ करते हैं राइबल्सिस, इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट हैं?
हाँ, इसमें ड्रग में सबसे बड़ा प्रॉब्लम ही ये है कि कुछ साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं जो लोग टॉलरेट नहीं कर पाते हैं। जैसे मेजर साइड इफ़ेक्ट्स हैं बहुत नोजिया, उल्टी जैसी फीलिंग आना या उल्टी होना। कुछ लोगों को दस्त लग जाते हैं, कुछ लोगों को कॉन्स्टिपेशन हो जाता है। तो अराउंड टेन परसेंट पेशेंट्स को ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, बट ये सारी प्रॉब्लम सेल्फ लिमिटिंग है। तो एक हफ्ते में दस दिन में अगर कोई इसको टॉलरेट कर लेता है तो ये अपने आप सेटल डाउन हो जाता है। बट अराउंड टू थ्री परसेंट लोग इसको टॉलरेट ही नहीं कर पाते हैं और उन केसेस में हमें इसको फिर दवा को बंद करना पड़ता है।
जो weight loss ड्रग्स हैं ये वो लोग भी यूज़ कर सकते हैं जिनकी ओबेसिटी के वजह से उन्हें कोई ख़ास प्रॉब्लम नहीं हो रही है।
हाँ, तो बहुत लोग यूज़ करते हैं। मतलब आप इंडियन सोसाइटी में जैसे आपको एग्जांपल देता हूँ कि मेरे पास ऑलमोस्ट हर महीने कोई ना कोई फ़ीमेल आती हैं जिनकी शादी होने वाली होती है अगले तीन चार महीने में एंड वो चाहती हैं कि वो थोड़ा सा Weight loss करें। तो उनको कोई कोमॉर्बिडिटीज़ या कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं होते हैं, बट क्योंकि उनकी शादी है, they want to look their best, तो वो लोग कभी-कभी हमारे पास आते हैं और हम लोग उनकी फिर हेल्प करने के लिए यूज़ ये ड्रग भी इस्तेमाल करते हैं। तो ऐसे कंडीशंस भी हैं, बट अगर आप मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से पूछेंगे तो मैं यही बोलूँगा कि अगर किसी का बीएमआई, जिसको बॉडी मास इंडेक्स बोलते हैं, अगर वो थर्टी से ऊपर है एंड उनको कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, मैं तब भी रिकमेंड करूँगा कि उनको एक एक्टिव लाइफस्टाइल यूज़ करनी चाहिए, यूटिलाइज़ करनी चाहिए to reduce their weight, and if they are not able to, then maybe use the drugs to tackle their weight.
But aesthetic reasons की वजह से क्या हमें यूज़ कर सकते हैं हम ये ड्रग्स? मतलब
शॉर्ट टर्म के लिए हाँ, मतलब मैं उनको लाइफ लॉन्ग नहीं देता हूँ, मैं उनको तीन चार महीने दे के वेट रिड्यूस करा के आई ऑलवेज स्टॉप देम।
जब हम ये मेडिसिन बंद कर देते हैं तो क्या होता है? क्या हमारा वेट मेंटेन रहता है या वापस बढ़ जाता है?
नहीं, अगर हम शॉर्ट टर्म के लिए यूज़ करते हैं जिसमें पेशेंट ने लाइफस्टाइल नहीं अडाप्ट करा होता है, तो उनका तो वेट गेन होता ही होता है। तो जैसे जो हमने रीज़न बताया एस्थेटिक रीजंस वाला, उसमें वेट गेन होगा ही होगा बिकॉज उन्होंने एक्टिव लाइफस्टाइल नहीं चूज़ करी।
हम्म। हम्म।
बट जो एक्चुअल पेशेंट्स होते हैं वो have been working out, वो have tried their diet, उनमें when we use the drug and we continue for a longer time and then we stop, then the lifestyle takes over and they are able to maintain their weight.
hmm hmm hmm. ये जो ब्लैक मार्केट में ड्रग मिल रहा है ओजेम्पिक, उसमें मैंने पढ़ा था कि पैनक्रेटाइटिस और गॉलस्टोन तक हो सकता है। कितना रियलिस्टिक है ये रिस्क?
हाँ, सो गॉलस्टोन का रिस्क तो रियलिस्टिक है, इनफ डेटा है कि गॉलस्टोन का टेंडेंसी इंक्रीज हो जाता है।
हम्म।
जहाँ तक रही पैंक्रियाटाइटिस की बात, वो अभी भी कंटेंशियस है, डाउटफुल है, बट एज अ प्रिकॉशन अगर किसी पेशेंट को हिस्ट्री ऑफ पैंक्रियाटाइटिस होती है तो हम ये ड्रग नहीं यूज़ करते हैं।
और अ, कब ये ड्रग्स यूज़ करनी है वर्सेस कब बेरियाट्रिक सर्जरी के लिए जाना है?
हाँ, सो अ, अगर किसी का B M I more than forty है तो हमेशा बेरियाट्रिक सर्जरी लॉन्ग टर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा बेनिफिशियल है।
हम्म।
साथ में अगर किसी का B M I more than thirty five है with complications of obesity like diabetes या ओ एस ए या you know osteoarthritis, तो उन केसेस में भी हमने देखा है कि बेरियाट्रिक सर्जरी के लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स ज़्यादा बेटर होते हैं, क्वांटा ऑफ weight loss ज़्यादा अच्छा होता है।
हम्म। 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 इससे भी अच्छे कोई ड्रग्स अवेलेबल हैं weight loss के लिए और जिनके रिजल्ट्स बेटर हैं और साइड इफ़ेक्ट्स और कम हैं?
इंटरनेशनली एक और ड्रग है जो अप्रूव्ड है जिसको मुंजारो बोलते हैं या साइंटिफिक टर्म्स में हम उसको टिर्जेपेटाइड बोलते हैं, जो ओजेम्पिक से भी बेटर रिजल्ट दिखाता है एंड साइड इफ़ेक्ट उसके ओजेम्पिक के कंपेरेबल है।
हम्म।
इंडिया में भी वो ड्रग अवेलेबल है ब्लैक मार्केट में एंड उससे जो weight loss होता है वो हमने देखा है मच बेटर होता है एंड मच सस्टेन रहता है। जो पाइपलाइन में ड्रग्स हैं, कम से कम दस ड्रग्स हैं जो अभी फेज़ टू ट्रायल कंप्लीट कर चुकी हैं। They have moved on to phase three trials and हमें उम्मीद है कि अगले पाँच साल में कम से कम चार से पाँच और ड्रग्स weight loss के लिए आएंगी एंड पूरा जो सिनेरियो है ऑफ weight loss वो पूरा बदलने वाला है।
तो फ्यूचर में weight loss के लिए एंडोक्राइनोलॉजिस्ट के पास बहुत सारी चीज़ें होने वाली हैं।
बिल्कुल, अभी हमारे पास हमारे लिटरली हाथ बंधे हुए हैं, इसलिए हम बार-बार कैलोरी रिस्ट्रिक्शन की और एक्सरसाइज की बात कर रहे हैं।
हाँ।
बट I think अगले पाँच साल बाद जब दोबारा मैं इस पॉडकास्ट पे आऊँगा, I think I will have much more information to share.
तो जो लोग ये weight loss ड्रग्स ले रहे हैं उनको क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए, कैसा एक्सपीरियंस होगा उनका?
सो राइबलसस जो जैसे इंडिया में हम लोग यूज़ करते हैं, उसमें हम लोग हमेशा लो डोज से स्टार्ट करते हैं, जिसको तीन मिलीग्राम की डोज बोलते हैं, जिसमें अफेक्ट नहीं आएगा और उसका हम रीज़न उसको हम इतने लो डोज से स्टार्ट करते हैं कि हम साइड इफेक्ट को जज कर पाएँ कि आपकी बॉडी उसको कितना टॉलरेट कर पाती है।
हम्म।
तो मेजॉरिटी ऑफ लोग तो टॉलरेट नब्बे परसेंट तक तो लोग टॉलरेट कर लेते हैं, वो बोलते हैं कि हमें कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हुई, तो हम उनकी धीरे धीरे डोज बढ़ाते हैं एंड फिर उनको weight loss एक्सपीरियंस करते हैं। कुछ लोग को जैसे मैंने बताया नोजिया वॉमिटिंग भी होता है एंड कुछ तो जैसे मेरे पास कुछ केसेस आए हैं, एक बंदा तो पर्टिकुलरली तीन दिन के बाद वो मेरे पास वापस आए ये बोल के कि आप ये सारी दवा रख लो और ये बताओ आपको मुझसे क्या दुश्मनी थी, आपने मुझे जहर दिया तो दिया क्यों।
हम्म।
तो उनके लिए तो मतलब ये हालत हो गई थी, वो खाना देखते थे तो उनको ऐसे उल्टी आती थी, उनको बिल्कुल इच्छा नहीं होती थी।
हम्म।
तो साइड इफ़ेक्ट्स का बहुत बड़ा स्पेक्ट्रम है, किसी को कुछ नहीं होता है और किसी को बिल्कुल लगता है कि ये तो मतलब जहर है।
हम्म हम्म। तो काफ़ी काउंसलिंग की ज़रूरत है और एक अच्छी इंटरेक्शन अपने एंडोक्राइनोलॉजिस्ट के साथ होने के बाद ही आप इन मेडिकेशंस को weight loss के लिए यूज़ कर सकते हो।
बिल्कुल, आई जब भी मैं ये मेडिसिन स्टार्ट करता हूँ कम से कम मैं दस मिनट इसके सारे इफेक्ट्स, साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में बताता हूँ और उनको वार्न भी करता हूँ कि अगर होगा तो घबराना नहीं, this is a known side effect, you can come back to me and हम लोग फिर एक बार फिगर आउट करेंगे कि क्या कर सकते हैं अगर ये इसको हम टॉलरेबल बना सकें।
हम्म। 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 जब इतनी सारी weight loss ड्रग्स अवेलेबल हैं मार्केट में तो क्यों हम इसे यूज़ नहीं कर रहे हैं? क्यों ये अभी भी लोग ब्लैक मार्केट से खरीद रहे हैं?
उसका सबसे बड़ा रीज़न है कि इंडिया में अवेलेबल नहीं है, और इंडिया में अवेलेबल इसलिए नहीं है कि बाहर इसकी इतनी डिमांड है कि जो ओरिजिनल कंपनीज़ हैं वो अभी ये सारा का सारा प्रोडक्ट बाहर ही बनाने में इनसफिशिएंट हो रही हैं, तो उनके लिए इंडिया इतना बड़ा मार्केट ही नहीं है कि वो इंडिया में इसको इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा कारण है, इसलिए लोग जो अफोर्ड कर सकते हैं वो ब्लैक मार्केट से लेते हैं, एंड वो भी बहुत कम परसेंटेज है जो अफोर्ड कर सकते हैं, क्योंकि जैसे अगर हम ओजेम्पिक की बात करें तो उसका महीने का कॉस्ट अराउंड 1 लाख के करीब पड़ता है, और जो दूसरा ड्रग मैंने मुंजारो बताया उसका महीने का कॉस्ट अराउंड 2 लाख रुपीज़ पड़ता है।
हम्म।
तो मेजॉरिटी ऑफ पॉपुलेशन तो हमारी अफोर्ड ही नहीं कर सकती है।
हम्म। इन मेडिकेशंस को अगर जैसे हम सपोज वन मंथ के लिए लेते हैं, ओजेम्पिक को तो हफ्ते में एक ही बार लेना होता है, तो कितना परसेंटेज weight loss एक्सपेक्ट कर सकते हैं?
Yes, yes. सो 1 मंथ में तो डेटा नहीं होता हमारे पास। हमारे पास जो डेटा है वो यूजली है 3 मंथ्स एंड 6 मंथ्स है।
हम्म। हम्म।
तो 3 मंथ्स में रफली अराउंड 5 टू 7% आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, अराउंड 6 मंथ्स में अराउंड 10% हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
फर्स्ट 3 मंथ्स में थोड़ा सा कम weight loss भी हो सकता है, बिकॉज डोज किस फ्रीक्वेंसी से हम एस्केलेट कर रहे हैं उससे बहुत फ़र्क पड़ता है कि कितना weight loss अचीव कर पाएंगे।
हम्म। हम्म। बट अगर आप बाकी ट्रीटमेंट्स की बात करो, आप अगर जो हमारे क्रायोलाइपोलिसिस होता है जो कई सारे डर्मेटोलॉजिस्ट भी करते हैं, या लाइपोसक्शन होता है, तो उनसे वो भी एक्सपेंसिव ट्रीटमेंट्स हैं, तो उस हिसाब से इतना महंगा भी नहीं है।
हम्म। हाँ, बट आप दूसरे पॉइंट से देखो तो लाइपोसक्शन सिर्फ एक एस्थेटिक प्रोसीजर है, वो आपके metabolism को या जो इंटरनल फिजियोलॉजी है उसको वो बिल्कुल मॉडिफाई नहीं कर रहा, वो सिर्फ आपका एक फैट को एक पर्टिकुलर एरिया से निकाल रहे हैं।
हम्म। हम्म।
बट अगर आपको डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, ऑस्टियोआर्थराइटिस है, लिपिड प्रॉब्लम है, कोलेस्ट्रॉल प्रॉब्लम है, लिवर प्रॉब्लम है, फैटी लिवर है, वो सब लाइपोसक्शन से कुछ भी नहीं इम्प्रूव होगा।
हम्म। हम्म।
बट इन ड्रग से weight loss भी होगा एंड ये सारी की सारी डिजीजेज में भी इम्प्रूवमेंट आएगा, बिकॉज आप जो बेसिक प्रॉब्लम है आप उसको एड्रेस कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। कुछ पेशेंट मेरे पास आके पूछते हैं कि डॉक्टर आप ये weight loss वाली जो मेडिकेशन है क्यों नहीं प्रिस्क्राइब कर रहे हो, ये एबीसी एस्थेटिक क्लिनिक तो दे रहा है, तो कौन सही डॉक्टर है इसको प्रिस्क्राइब करने के लिए?
सो, uh, इन मेडिसिन्स के लिए तो सिर्फ और सिर्फ एंडोक्रिनोलॉजिस्ट हैं जिनको मैं बोलूँगा कि आप उनके पास जाएं, बिकॉज हम लोग की एक्सटेंसिव ट्रेनिंग होती है, हम लोग इनके मॉड्यूल्स एंड इनके ट्रायल्स को बहुत डीपली पढ़ते हैं and we are well aware कि क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, उनको कैसे मैनेज करना है, किन कंडीशंस में देना है एंड कैसे काउंसलिंग करनी है।
हम्म। हम्म।
तो ये सारी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं जो I think untrained professionals may not be able to handle them as they should.
तो बेसिकली एस्थेटिक क्लिनिक्स में हमें ये सारी मेडिसिन जो है नहीं लेनी चाहिए, and we must always go to a endocrinologist to check if this is the right medication for them.
Absolutely.
अगर कोई अपना वेट लूज करना चाहता है तो अल्कोहल उसको लेनी चाहिए और कितनी लेनी चाहिए?
सो अल्कोहल के साथ प्रॉब्लम सबसे बड़ा ये है कि वो बहुत वैरायटीज़ में अवेलेबल है। हम बियर को हम विस्की से कंपेयर नहीं कर सकते क्योंकि beer as we all know is a very high calorie drink.
हम्म।
तो अगर कोई प्रिडोमिनेंटली बियर पी रहा है एंड तब भी उसका अल्कोहल कंटेंट कम है बट वो कैलोरी इंटेक तो बहुत ज़्यादा कर रहा है, तो उसका ऑब्वियसली weight loss journey ज़्यादा डिफिकल्ट होगा अगर हम एक एज़ कंपेयर टू करें कि कोई विस्की ऑन रॉक्स पी रहा है, नीट पी रहा है, तो क्योंकि उसका कैलोरी कंटेंट कम होगा।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
आ, दूसरा सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम होता है जो लोग इग्नोर करते हैं is that alcohol के साथ लोग चखना खाते हैं और चखना वो काउंट नहीं करते हैं कि वो कितनी कैलोरी खा रहे हैं।
Right.
So that also adds up to their calories which is not counted and फिर उनकी weight loss journey थोड़ी सी फ्लैट हो जाती है।
Whisky, tequila, beer, vodka, rum, इनमें से सबसे अप्रोप्रिएट अल्कोहल कौन सी है जिनको कम से कम कैलोरीज लेनी है?
आई थिंक uh, जो भी स्पिरिट्स होती हैं जिनको हम whisky, tequila, rum and vodka जिनको हम बोलते हैं, they have forty percent of dry alcohol by weight. तो अगर उनको वो बिना किसी मिक्सचर्स के ले रहे हैं, I think that would be the least calorie drinks for them.
कुछ लोग ये भी ट्राई करते हैं कि स्मोकिंग सिर्फ इसलिए करते हैं ताकि उनको ज़्यादा भूख ना लगे और उनका वेट गेन ना हो।
हाँ, तो पुराने टाइम पे जब हमें स्मोकिंग के साइड इफ़ेक्ट्स नहीं पता थे, तब it was actually one of the approved medications for weight loss.
हम्म। Hmm.
But as we have realize कि इसके हार्म्स ज़्यादा हैं एंड बेनिफिट्स कम हैं, it's no longer recommended और यूज्ड और even talked about.
हम्म। But it does work if you smoke.
Yes, it does work. Smoking से एपेटाइट तो कर्ब होती है।
घी अभी बहुत ट्रेंड कर रहा है social media पे, कई सारे प्रोमिनेंट इन्फ्लुएंसर्स ने अ, घी बेचना भी शुरू किया है और वो कई सारे पॉजिटिव इफ़ेक्ट्स बताते हैं इसके। तो क्या एक्चुअली घी एक सुपर फूड है? क्योंकि एक वीडियो में मैंने देखा कि गेस्ट ने बोला कि घी जो है वो एक्चुअली फैट बर्नर है। कितना सच है इस स्टेटमेंट में?
आई थिंक साइंटिफिकली तो कोई एविडेंस नहीं है कि घी से कोई फैट बर्न होता है। Ultimately it is a high calorie fat rich content जो फैट बर्न कराए वो लॉजिकल स्टेटमेंट नहीं लगता है। सो uh, जब मैं घी की वो वीडियोस देखता हूँ मुझे तो ऐसा लगता है कि बहुत मिस इन्फॉर्मेशन social media पे फैल रही है। टेक्निकली घी में जो मेजर पार्ट है वो एक सैचुरेटेड फैटी एसिड का होता है जो हमें अपने इंटेक में लेस देन सेवन परसेंट रखना चाहिए as per the W H O guidelines. तो उसको मद्देनज़र रखते हुए तो मुझे लगता है कि घी का कंजम्पशन हम जितना मिनिमम रख पाएँ आई थिंक उतना हमारे लिए बेटर रहेगा। मुझे सुपर फूड जैसा तो कुछ नहीं लगता घी में।
मतलब आपके हिसाब से ghee is not a fat burner?
I don't think so, it makes no sense.
एक और कॉमन क्वेश्चन रहता है कि मैं शुगर नहीं खाता डॉक्टर, मैं खाता हूँ गुड़, गुड़ इज़ हेल्दी.
हाँ, ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है जो पेशेंट्स हमेशा पूछते हैं कि क्या हम चीनी की जगह गुड़ डाल सकते हैं। तो जब वो कैलोरी कंटेंट की बात आती है या शुगर स्पाइक की बात आती है डायबिटिक मरीजों के लिए, तो वो तो दोनों में बराबर रहेगा। बस ये होता है कि जो चीनी होती है वो बिल्कुल ही रिफाइंड होती है, जबकि गुड़ में थोड़ा अनप्रोसेस्ड होता है, तो उसमें आ, कुछ न्यूट्रिएंट कंटेंट प्रिजर्व रहते हैं जो थोड़े से slightly it makes it slightly better than चीनी।
ग्लूकोज स्पाइक की आपने बात की, क्या होता है ये? बहुत ट्रेंड हो रहा है आजकल ये भी social media पे, और कैसे इससे कंट्रोल कर सकते हैं?
सो ग्लूकोज स्पाइक बेसिकली ये होता है कि अगर आपका खाली पेट जब आप सो के उठे थे आपका शुगर 80 पे था और खाना खाने के बाद एक घंटे बाद, डेढ़ घंटे बाद या दो घंटे बाद वो स्पाइक करके 200 तक पहुंच गया, तो उसको शुगर स्पाइक बोला जाता है, जब एकदम से शुगर माउंटेन की तरह ऊपर जाता है। तो इसके नुकसान ये हैं कि एक तो जब भी शुगर स्पाइक होती है इट काइंड ऑफ टेल्स कि आप डायबिटीज़ की तरफ बढ़ रहे हैं या आपको डायबिटीज़ ऑलरेडी हो चुका है, बिकॉज शुगर स्पाइक तभी होगा जब आपकी टेंडेंसी होगी टुवर्ड्स डायबिटीज़। दूसरा, जितनी बार भी शुगर स्पाइक होता है कहीं ना कहीं ये किसी ना किसी फॉर्म में आपके बॉडी को डैमेज करता है। तो ओवर अ पीरियड अगर ये मल्टीपल स्पाइक्स होते रहेंगे, होते रहेंगे, होते रहेंगे, तो ऑब्वियसली जो डायबिटीज़ के लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स हैं वो आपको, आपको मैनिफेस्ट करेंगे।
H B A one C एक कॉमन टेस्ट है जो आजकल लोग होल बॉडी चेकअप में करवा लेते हैं और काफ़ी बार रेज्ड आता है, तो क्या सिग्निफिकेंस है इस टेस्ट का?
एच बी ए वन सी जो अगर सिंपल शब्दों में बोला जाए तो ये तीन महीने का औसत शुगर बताता है।
हम्म।
तो अगर आपने अभी एक रैंडम शुगर चेक करा और आपने आधा घंटा पहले बटर लगा के रस खाया था और चीनी वाली चाय ली थी, तो हो सकता है आपका रैंडम शुगर 200 आए, बट दैट डजेंट मीन कि आपको डायबिटीज़ है, क्योंकि ये बहुत हाई कैलोरी खाने के बाद आया था।
हम्म।
तो एच बी ए वन सी हमें पिछले तीन महीने का बताता है कि आपने क्या करा, क्या नहीं करा, आपका एवरेज क्या चल रहा था। किसको कराना चाहिए? हर डायबिटिक मरीज को हर तीन महीने पे कराना चाहिए, हर प्री डायबिटीज़ मरीज को हर छः महीने पे कराना चाहिए, एंड जिनकी फैमिली की रिस्क है, जिनके पेरेंट्स को या भाई बहनों को डायबिटीज़ है, उनको साल में एक बार तो ज़रूर कराना चाहिए।
ट्रेडिशनली हमें ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर हम सब खाते हैं, लेकिन अब एक कंसेप्ट आ रहा है कि स्मॉल मील लो, उससे आपका मेटाब अप रहता है। कितना सच है इसमें?
स्मॉल मील से metabolism पे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बस स्मॉल मील्स के ये फ़ायदा है, जैसे हमने अभी बात करी शुगर स्पाइक की, तो अगर आप एक बार में बहुत सारा खाना खाओगे तो टेंडेंसी तो शुगर स्पाइक रहेगी।
हम्म।
वही कैलोरी को अगर आप स्प्लिट कर दोगे स्मॉल फ्रीक्वेंट मील्स में तो वो शुगर स्पाइक्स नहीं रहेगा, क्योंकि वो आपने कम कैलोरी खाया, फिर वो नीचे आया, फिर आपने थोड़ा सा खाया, फिर वो नीचे आया, तो शुगर स्पाइक्स नहीं होंगे, बट metabolism पर से पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा।
क्या हमें डिनर जल्दी खा लेना चाहिए?
डिनर डेफिनेटली हम जितना अर्ली कर सकें। अब हमारा टेंडेंसी हो गया है कि हम बहुत लेट नाइट नाइन से इलेवन ट्वेल्व ए एम तक भी लोग डिनर करते हैं, बट एवोल्यूशनरी बेसिस पे हमारे जो केवमैन वगैरह थे वो छः बजे तक तो सो ही जाते थे जब सनडाउन होता था, तो हमारा हार्मोनल बैलेंस ही इस तरह से बना है कि छः बजे के बाद वी हमारा हार्मोन्स अगर हम खाना लेट खाते हैं तो there is some disbalance that tends to occur.
हम्म। हम्म।
So जितना हम अर्ली डिनर कर सकें उतना हम अपने बेसिक फिजियोलॉजी को मेंटेन कर पाते हैं।
Hmm. प्रोसेस्ड फूड के अगेंस्ट काफ़ी डाटा आ रहा है अब। So why is processed food bad for your health?
So process food के साथ प्रॉब्लम यह है कि एक तो वो लार्ज स्केल पे बनता है, तो the quality of oil that they use, जैसे palm oil which is one of the worst kind of oil, is what is predominantly used in all processed food.
Hmm hmm hmm
Secondly, जितना ज़्यादा आप लेयर्स ऑफ प्रोसेसिंग कर रहे हैं, आप उतने लेयर उतने लेवल्स पे आप माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का आप वॉश आउट करा रहे हैं।
hmm.
सो दैट्स वाई जो भी प्रोसेस फूड होता है, they have all the bad quality and no good nutrients in them.
तो इस सेगमेंट में मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछूंगा और हम उसका आंसर शॉर्ट रखेंगे या फिर येस और नो में। Can stress directly cause hormonal imbalance?
Yes,
Is it possible to reverse diabetes with the help of lifestyle changes alone?
yes, type two diabetes can be reverse.
क्या लड़कों में भी हार्मोनल इम्बैलेंसेस, मूड स्विंग्स होते हैं जैसे लड़कियों में होते हैं?
प्यूबर्टी के टाइम पे, एडोलेसेंट टाइम में तो बहुत कॉमन है, जब हार्मोन सर्जेस होते हैं तो मूड स्विंग्स और पर्सनालिटी चेंजेस तो होते ही हैं।
But later on in life do men also get mood swing because of hormones?
नहीं, क्योंकि साइक नहीं, क्योंकि उनका मंथली वेरिएशन ऑफ हार्मोन्स नहीं होता जैसे फीमेल्स में होता है।
Is weight loss purely a matter of calorie deficit?
No, a lot of other factors play a role in it.
Can missing a specific meal like breakfast, lunch or dinner, does it have effect on your metabolism?
Not really.
Are all forms of sugar equally bad?
When it comes to sugar spikes, uh, I think they're equally bad.
If you have family history of diabetes, what are your chances of having diabetes?
Uh, it's very difficult to quantify, but you are at an increased risk. If uh, one of your parent is diabetes, you are at an increased risk. If both of your parents are diabetes, you are even at much more increased risk. On top of that, if you have a very bad lifestyle, then you are at much more increased risk.
Percentage कुछ नहीं है।
As a percentage is difficult to define because these are polygenic, so we really don't know कि कितने percentage होंगे.
Hmm. Hmm. Is it necessary to treat all polycystic ovarian disease patients with medicine?
No, if uh, they have achieved weight loss with lifestyle and their symptoms have subsided and their cycles are regular, it's not necessary to treat them.
Insulin जो हम डायबिटीज़ में देते हैं, क्या पेशेंट्स उसके एडिक्टिव भी हो जाते हैं?
So ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है, जब भी मैं पेशेंट को इंसुलिन शुरू करता हूँ वो उनका हमेशा आता है कि सर मत शुरू करो, हमें आदत पड़ जाएगी।
हम्म
तो उनको समझाने के लिए मैं हमेशा उनसे एक सवाल पूछता हूँ, क्या आपको पानी पीने की आदत है?
हम्म
तो उनका पट से जवाब आता है कि नहीं सर, ये तो ज़रूरत है। तो मैं उनको बोलता हूँ बस इंसुलिन भी ज़रूरत है, आदत की तो बात ही नहीं है।
हम्म। जैसे मैं बोलता हूँ कि हेयर के लिए मिनोक्सिडिल डालना अब ज़रूरी है क्योंकि एंड्रोजेनेटिक एलोपेशिया स्टार्ट हो गया है और अगर मिनोक्सिडिल नहीं डालोगे तो बाल झड़ जाएंगे।
हम्म, बिल्कुल, झड़ जाएंगे।
क्या हमें सारी फैट्स रिस्ट्रिक्ट कर देनी चाहिए if you want to lose weight?
आ, नहीं, ऐसा नहीं है। बेसिकली कैलोरी रिस्ट्रिक्ट करना है, चाहे वो आप फैट प्रिडोमिनेंट डाइट जिसको हम कीटो डाइट करते हैं आप उससे करें, चाहे आप फैट रिस्ट्रिक्ट करके करें। प्रॉब्लम बस ये है कि फैट कम क्वांटिटी में भी बहुत हाई कैलोरी होता है, तो इट इज़ यूजुअली एडवाइजेबल कि आप फैट को ईजिली कट डाउन कर सकते हो।
हम्म। बट जैसे फैट को अगर कम्प्लीटली हम बंद कर देते हैं तो डेफिनेटली कुछ डेफिशिएंसीज और रिस्क रहते हैं उसके।
हाँ, बिल्कुल रहते हैं, because fat is an essential component of our natural diet. हमें कोलेस्ट्रॉल की एक्चुअल रिक्वायरमेंट है सेल मेम्ब्रेन्स बनाने से लेके hormones बनाने के लिए।
हम्म। हम्म।
तो बिल्कुल कट डाउन करेंगे तो आपको डिप्रेशन होने के चांसेस होते हैं,
विटामिन डी नहीं बनेगा, हेयर फॉल हो जाएगा, काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हो सकती है, स्किन नरिश नहीं रहेगी, ड्राई रहेगी।
विटामिन डी होने हो जाएगा।
स्लीप और hormonal imbalance का कुछ रिलेशन है?
हाँ, डिस्टर्ब स्लीप या इनकम्प्लीट स्लीप या लैक ऑफ स्लीप से डेफिनेटली hormonal imbalance तो होता है।
So thank you for watching this podcast, जिसमें हमने बात की Weight loss के बारे में, hormones के बारे में और metabolism के बारे में। I hope आपको ये पॉडकास्ट अच्छा लगा। अगर आप ऐसे ही हेल्थ रिलेटेड पॉडकास्ट देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके कोई कमेंट्स हैं Weight loss को लेके तो डेफिनेटली नीचे कमेंट सेक्शन में आप छोड़ सकते हैं। हम लाते रहेंगे ऐसे ही कई सारे इंटरेस्टिंग पॉडकास्ट आपके लिए। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए गुड बाय।